इस वीडियो में जितनी भी इन्फॉर्मेशन बताई जा रही है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए, any benefit and loss you are self responsible. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगाफ्लिक इन्फो। पिछले काफ़ी टाइम से आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप एक स्पेशल ऐसा वीडियो बनाइए बाइनेंस फ्यूचर ट्रेडिंग के बारे में, जिसमें आप एक्सप्लेन कीजिए जो Cross Margin है वो, आइसोलेट मार्जिन है वो, उसके बाद में जो liquidation प्राइस है वो, और लेवरेज क्या होता है और हमको कितना लेवरेज लेना चाहिए, कितना सेफ़ है, कितना अनसेफ है। इस वीडियो में मैं आपको तीन टॉपिक क्लियर करने वाला हूं। सबसे पहले कि लेवरेज क्या होता है, कितना लेना चाहिए, कितना सेफ़ है, कितना अनसेफ है और किस टाइम में आपको कितना लेवरेज सेलेक्ट करना चाहिए वो बताऊंगा। सेकंड पॉइंट, Cross Margin क्या है, आइसोलेट मार्जिन क्या है, दोनों में क्या अंतर है, इनकी क्या डिफरेंट है, कौन सा बेस्ट है, आपको कौन सा यूज करना चाहिए आपकी कंडीशन के मुताबिक और मैं कौन सा यूज करता हूँ। उसके बाद में जो liquidation प्राइस है वो क्या है, किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से हम उसको कम कर सकते हैं, किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। ये तीनों टॉपिक मैं बहुत डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ। मेक श्योर अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है कि बाइनेंस का एप्लीकेशन आपको ओपन करना है, नीचे यहाँ पे फ्यूचर्स पे क्लिक करना है, यानी कि आपको फ्यूचर के अंदर आना है, फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर। यहाँ पे मैंने एक डेमो वॉलेट बना रखा है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हाइड करनी होती है, तो मैंने सोचा कि चलो एक नया फ्रेश अकाउंट बनाते हैं ताकि हाइड वाला झंझट ही ख़त्म। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो लेवरेज होती है वो क्या है और किस तरीके से वर्क करती है। देखिए यहाँ पे जैसे क्रॉस लिखा हुआ है, इसके जस्ट बाजू में थ्री एक्स फोर एक्स, यहाँ से आप लेवरेज एडजस्ट कर सकते हैं। देखो सिंपली लेवरेज को मैं आपको बहुत सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। देखो सबसे पहले तो लेवरेज आपको कितना सेलेक्ट करना चाहिए। देखो समझो आपके वॉलेट में मानते हैं कि पाँच सौ डॉलर रखे हुए है और आपको सिर्फ एक ही पोजीशन लेनी है और आप रिस्क फ्री ट्रेडिंग करना चाहते हैं और मार्केट बहुत ज़्यादा अप डाउन हो रहा है, आप मार्केट के साथ गेम खेल रहे हो, आपको लग रहा है यार माइनस भी जा सकता है प्लस भी जा सकता है, लेकिन आपको लगता है कि ठीक है कि मैं इतना बर्दाश्त कर सकता हूँ, या फिर मुझे ना मार्केट अगर सौ दो सौ डॉलर अप डाउन होता है तो मुझे इतना प्लस चाहिए और इतना माइनस चाहिए। आप अपने माइंड से सोचिए। देखिए ऐसे समझो आप इसको कि एक बाइक है और वहाँ पे दस की स्पीड पे चल रही है, वो कितनी स्लो चलेगी, बहुत स्लो चलेगी, बीस की पे और तेज़ चलेगी। तो इसी तरीके से है कि वो बीस की स्पीड पे एक घंटे में इतनी दूरी तय करेगी और दो घंटे में इतनी दूरी तय करेगी, समझ रहे हो, वो स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। तो सेम आप इसको लेवरेज को स्पीड बोल सकते हो, जितना ज़्यादा लेवरेज उतना जल्दी माइनस और प्लस आपको फंड होगा। मैं जो आपको सजेस्ट करूंगा वो पाँच के अंदर करूंगा, पाँच से दस, इससे ज़्यादा आप लेंगे तो फिर वो बात हो जाएगी कि आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, फिर आग जल रही है उसमें जान पूछ के कूद रहे हो। तो ये है सिंपली लेवरेज। आई होप कि आप समझ गए होंगे। बहुत गंदा वो था एग्जाम्पल था, बट भाई काम चला लो क्योंकि मुझे यही एग्जाम्पल आता है। अगर एग्जाम्पल अच्छा लगा तो लाइक ठोको। Liquidation को थोड़ा ध्यान से समझना, liquidation कैसे काम करता है। सो liquidation कुछ इस तरीके से काम करता है। मानते हैं कि आपके बाइनेंस के फ्यूचर वॉलेट में दस डॉलर रखे हुए हैं, आपने उसको मानो फाइव, चलो टेन एक्स मान लेते हैं, टेन एक्स लेवरेज के हिसाब से आपने कोई position ले ली, ठीक है, कोई भी position किसी भी कॉइन में आपने position ले ली, आपने दस एक्स लेवरेज पे लिया, दस डॉलर वॉलेट में था, हंड्रेड डॉलर का आपका position हो गया, दस डॉलर खुद का हो गया और नब्बे डॉलर बाइनेंस का हो गया। यहाँ पे आपका जो टोटल माइनस आप बोल सकते हो या लिक्विडेट बोल सकते हो, liquidation जो होगा वो दस डॉलर पे आके होगा, मतलब माइनस आता जा रहा है आता जा रहा है, दस डॉलर पे आके आपका जो फंड है सिंपली वो जीरो हो जाएगा। सो, आप अगर दो डॉलर तीन डॉलर माइनस जाते हो और आप क्लोज कर देते हैं तो आपका अगर तीन डॉलर माइनस हो गया, दस डॉलर आपका वॉलेट में था, मतलब आपने position लगाई तो तीन डॉलर माइनस सात डॉलर आपका वॉलेट में बच जाएगा। लेकिन अगर आप करेंगे ही नहीं तो एक ऐसा टाइम आएगा कि दस डॉलर जब आपका माइनस हो जाएगा तो वो बिल्कुल जीरो हो जाएगा, आपकी position ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी, बाइनेंस आपके गांठ के दस डॉलर भी ले लेगा। अब समझते हैं Cross Margin सिंपली और जो Isolated Margin है उसको। देखिए जो Cross Margin होता है वो liquidation जो प्राइस है वो कैलकुलेट करता है, यानी कि जोड़ता है एक तरीके से आपका जो फ्यूचर वॉलेट है, यानी कि वॉलेट है सिंपली, उसमें जितना फंड पड़ा हुआ है, टोटल फंड पड़ा हुआ है, उसको liquidation प्राइस में शो करेगा। आइसोलेट में क्या होता है कि आपका जो liquidation प्राइस है वो आप एक तरीके से मानो अलॉट करते हो, यानी कि आप जिस हिसाब से आप एक position में जितना जो यूएसडीटी है वो यूज करते हो वहाँ तक आपका जो liquidation प्राइस है सिंपली वो रहता है। सो आई होप आप ये भी समझ गए होंगे। आइसोलेट को समझते हैं। मान के चलते हैं कि आपके वॉलेट में दो सौ डॉलर है, ठीक है, दो सौ डॉलर आपके वॉलेट में है, दस डॉलर का आपने trade लिया, आपने टेन एक्स लेवरेज रखा, आपका कितना हो गया टेन एक्स लेवरेज दस डॉलर, मतलब हंड्रेड डॉलर का आपका जो position है वो हो गया, ठीक है। अब आपका जो position है वो हंड्रेड डॉलर का हो गया, नब्बे डॉलर बाइनेंस ने दे दिया, दस डॉलर आपका हो गया। आइसोलेट आपने सेलेक्ट किया था तो जो liquidation प्राइस है वो कुछ इस तरीके से काउंट होगा कि जो आपका liquidation प्राइस है वो होल्ड रहेगा, यानी कि आपका जो liquidation प्राइस है वो रहेगा दस डॉलर, क्योंकि आपने खुद गांठ में से दस डॉलर लगाए थे तो वो आपका liquidation प्राइस होगा। वहाँ पे जाके आपका जो बैलेंस है वो माइनस हो जाएगा। अगर आप पहले ही क्लोज कर देते हैं तो फिर आपको टेंशन नहीं है। अगर आपका फंड दस डॉलर डूब भी जाता है तो जो आइसोलेट है उसमें ये फ़ायदा है कि आपका जो वो liquidation प्राइस शो करता है वो टोटल अमाउंट से शो नहीं करता, आपने जो trade लिया है, ठीक है, दस डॉलर का, वही आपका जो बैलेंस है वो डूबेगा। मतलब दो सौ डॉलर था आपके पास, दस डॉलर डूब गया, एक सौ नब्बे डॉलर आपके वॉलेट में सेफ है, यहीं अगर इसको उल्टा कर दिया जाए Cross Margin में, तो मान के चलते हैं आपके वॉलेट में जितना फंड है और आपने उसका आधा या जितना भी आपने सिंपली position लिया है तो वहाँ तक आपको वो शो करेगा जितना आपका वॉलेट में फंड है। मान के चलते हैं आपके वॉलेट में बैलेंस कम है और आपने मार्जिन सेलेक्ट किया है और आपका लेवरेज बहुत ज़्यादा है, तो आपका जो liquidation प्राइस है, अगर आपने क्रॉस यूज़ किया तो आपका जितना फंड पड़ा होगा उसको यूज़ करके liquidation प्राइस शो करेगा और जो भी फंड liquidation प्राइस में आपका शो करेगा वहाँ पे जाके आपका जो बैलेंस है वो माइनस हो जाएगा। सो आई होप कि आप जो ये मार्जिन, Cross Margin है, आइसोलेट Margin है, liquidation है, वो समझ गए होंगे। आपने सिंपली क्या सीखा और क्या डिसाइड किया। जो मैं सिंपली यूज करता हूँ वो कुछ इस तरीके से करता हूँ। मान के चलता हूँ मेरे पास पाँच सौ डॉलर है, अगर मुझे दो position ओपन करनी है कम लेवरेज के साथ, तो मैं सिंपली क्या करता हूँ कि जो Cross Margin है वो यूज करता हूँ। रीज़न क्या है कि मैं दो position ही ओपन कर रहा हूँ और मेरा फंड मानो पाँच सौ डॉलर है, तो मुझे टेंशन नहीं है liquidation की, क्योंकि मैं लेवरेज कम रखूँगा। उसके बाद में अगर मुझे चार position ओपन करनी है पाँच सौ डॉलर में, तो मैं लेवरेज कम रखूँगा और आइसोलेट में रखूँगा, ताकि अगर मार्केट ज़्यादा डाउन जाता है तो मैं जितना यहाँ पे मार्जिन ले रहा हूँ सिंपली जिस हिसाब से मेरा लेवरेज होगा उसी हिसाब से जो मेरा liquidation है वो शो होगा, तो मुझे टेंशन नहीं रहेगी बार बार देखने की कि भाई गया है गया है, तो वो थोड़ा जो रिस्क है वो कम हो जाता है। तो आपको ना ये खुद डिसाइड करना है कि आपको खुद से क्या सेलेक्ट करना है, आप कितना लेवरेज लेते हो, लेवरेज के हिसाब से आप अपने हिसाब से आइसोलेट और मार्जिन डिसाइड कर सकते हैं। आई होप कि आपका ये जो डाउट है क्लियर हो गया होगा liquidation को लेके, क्रॉस को लेके, Cross Margin को लेके, isolated margin को लेके, और आपने ये भी डिसाइड कर लिया होगा कि आपके लिए कौन सा सेफ है लेवरेज और कौन सा सेफ नहीं है। लेवरेज कम से कम रखो, पाँच के अंदर रखो, टेंशन नहीं है। मैं मिलूंगा आप सभी को एक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कराते रहिए।